शंकर प्रसाद, हम पीस लविंग कंट्री है, इसमें कोई दो राय नहीं है, हम शांति चाहते हैं, लेकिन शांति किस कीमत पर हम चाहते हैं? What is the cost of this peace?
देखिए देखिए शांति हम चाहते हैं और शांति हमने मेंटेन कर रखी है। पहले तो दो तीन बड़े सवालों का जवाब दे दो जो इस डिबेट में बहुत अहमियत रखते हैं। किसी ने कहा कि हम पाकिस्तान से चाइना से बात क्यों नहीं करते? देखिए, हम वर्ल्ड में सबसे बात करते हैं और करने को तैयार हैं। हम रशिया से बात करते हैं, यूक्रेन के प्रेसिडेंट से बात करते हैं, अमेरिकन प्रेसिडेंट पीछे से आके जफ्फी मारते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर को, हमारी
सर आप सिर्फ बात ही करते हैं, उसके आगे नहीं बढ़ पाते।
विवेक, विवेक जी वो आपके बीच में नहीं बोले।
ब्रिटेन के साथ है। अच्छा सुन लीजिए, अरे मैं पॉलिटिकल बात नहीं कर रहा भाई, अपनी बात पॉलिटिकल आप झगड़ा करते रहे कि मेरी बात अलग सुन लीजिए।
यस जी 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 नहीं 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 sir, sir we don't have good relations
देखिए, हम चाइना से आज भी बात करते हैं।
Vivek, Vivek, let's be fair to him,
with any neighbour.
अरे भाई सुन तो low,
let's respect, let's respect, let's give
Respected sir, नहीं नहीं respected
नहीं नहीं, this is not,
him a, give him a respect कि हम
general साहब, नहीं नहीं
आप आप पॉलिटिकल
उनकी बात को एक मिनट,
रिस्पेक्टेड जनरल साहब, हमारा, मैं रिस्पेक्टेड कह रहा हूं, रिस्पेक्टेड जनरल साहब, भारत का किसी पड़ोसी से अच्छा रिश्ता नहीं है आज, किसी से नहीं है, नेपाल से भी नहीं।
झगड़ा करते रहिए, मेरी बात सुन लीजिए एक मिनट। अमीश, या या तो पॉलिटिकल झगड़ा
क्या कहेंगे आप?
अच्छा ठीक है, ठीक है, let, let, let Shankar Prasad ji make his point, then you, then you respond.
देख, अरे इनसे मैं पॉलिटिकल बात नहीं करना
जी
Okay, audio down.
चाहता भाई।
Shankar Prasad ji, your audio is up, make your point.
Thank you very much Amish. देखिए, मैं ये कह रहा हूँ कि बातचीत करने में कोई आपत्ति नहीं है। अभी चाइना के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनसे कल परसों में हमारे फॉरेन मिनिस्टर की बात हुई है। हमारी कई दफ़ा चाइना से बात होती रहती है, ऐसी कोई बात नहीं। लेकिन अगर आप पाकिस्तान से बात करने की बात करते हैं तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि पिछले एक हफ्ते के अंदर कितने उन्होंने टेररिस्ट इंसिडेंट भारत के अंदर किए हैं और क्या भारत को उसका जवाब बातचीत से करना है कि एक्शन से करना है, इस देश को डिसाइड करना है।
Yes,
ये सरकार डिसाइड करेगी तो करेगी। देखिए, हम अपने लोग रोज़ खो रहे हैं, हमारे सिपाही मर रहे हैं, हमने कितना बलिदान दे चुके हैं। आपको ये मालूम है कि किस प्रकार से टेररिज्म को लड़ते हैं और कितनी जानें जाती हैं। फिर आप कहते हैं पाकिस्तान से बात करो, एक तरफ गोली चल रही है, हमारे जवान मर रहे हैं, और दूसरी तरफ कहते हैं बात करो।
ठीक है,
चाइना के संग हमारा जरूर हड़प हुई थी, ज़रूर गलवान में झगड़ा हुआ था, लेकिन उसके बाद दोनों तरफ से बातचीत लगातार होती जा रही है। मिलिट्री लेवल पर बातचीत होती है, आपको पता होना चाहिए। पॉलिटिकल लेवल पर बात होती है, आपको पता होना चाहिए। फॉरेन मिनिस्टर्स की बात होती है, आपको पता होना चाहिए।
okay,
अभी आगे जो मीटिंग होने वाली में हो सकता है
हम सपोर्ट करते हैं उस चीज को।
okay, okay, Vivek has a point, Anurag Bhadauria has a point.
कि शायद prime minister की शी जिनपिंग से भी बात हो।
Okay, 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 Vivek, Vivek, thirty second, make your point.
general साहब से,
Thirty second, thirty
जी
जनरल साहब से Amish ji,
second, Vivek, make your point.
देखिए, पहली चीज हम सपोर्ट करते हैं, हम सपोर्ट करते हैं टॉक्स को।
अमीश जी,
और जनरल साहब आपने सही कहा, इकहत्तर के युद्ध में जब सेवेंथ फ्लीट यूनाइटेड स्टेट्स की चली थी तो it is the Russian submarines जिन्होंने आकर के भारत का साथ दिया था, नो डाउट अबाउट it.
पर आप पाकिस्तान से बात करने का कैसे सपोर्ट कर सकते हैं?
लेकिन हमारी ये शिकायत है कि ये सरकार
आप पाकिस्तान से बात करने का सपोर्ट कैसे कर सकते हैं विवेक जी?
नहीं, देखिए अब वो अटल बिहारी जी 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 सुनिए, जितनी भी सरकारें हुई हैं, चाहे वाजपेयी की सरकार रही हो, मोदी साहब भी गए और नवाज शरीफ साहब से मिलकर के आए, बातचीत की कोशिश की गई। Diplomacy, diplomacy and anti terrorist operations have to go side by side. आप एक तरफा नहीं हो सकते, आपको दोनों को लेके चलना पड़ेगा। यही चीज हम भारत सरकार को बताने की कोशिश कर रहे हैं, तो हमको देशद्रोही कह दिया जाता है।
इतना पैसा जो इस विश्व में लग रहा है, हम मोदी सरकार और मोदी साहब की इस बात का समर्थन करते हैं कि रूस में जाकर के उन्होंने कहा कि India stands against war.
Okay,
हम इस बात का भी समर्थन करते हैं कि मोदी साहब ने अमेरिकन प्रेशर के बावजूद, जयशंकर जब उस वक्त नए नए एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर बने थे, तेल रूस से लिया अमेरिकन प्रेशर। तो जहां सरकार सही है हम समर्थन देंगे, लेकिन आप अगर गिमिक्स करेंगे
तो समझाइए अपने घटक दलों को ना, वो कह रहे हैं मोदी पिकनिक मनाने गए हैं, एक कह रहा है कि मोदी को हम चैलेंज देते हैं वो लेकर आए, आपको पिकनिक लग रही है।
नहीं, ये तो पिकनिक है सिर्फ। आप, आप जब आप एक तरफ अमेरिकन मल्टीनेशनल्स को एनकरेज करेंगे और यूनाइटेड नेशंस में चाइना के खिलाफ चिट्ठी लिखेंगे तो ये कॉस्मेटिक मेजर है।
ओके ओके ओके, एक सेकंड एक सेकंड, शंकर प्रसाद, शंकर प्रसाद, ये जो पिकनिक का शब्द है ये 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 कितना ना, नाजायज है इस संदर्भ में? It is unfair, what you see, what you think?
बिल्कुल अनफेयर है। देख, देखिए, हम लोगों को समझना चाहिए कि इंटरनेशनल रिलेशनशिप क्या होते हैं, भारत को किस किस्म की छवि बनानी पड़ेगी वर्ल्ड के अंदर, भारत को अपनी फॉरेन पॉलिसी को किस तरह चलाना है, डोमेस्टिक पॉलिसी को किस तरह चलाना है। डिप्लोमेसी की बात हो रही है रशिया के अंदर, पूरे एजेंडास पर एमओयूज अब तक साइन हो चुके होंगे। समझने की बात यह है कि इसमें कितना फ़ायदा किसका हो रहा है। हमें ऑयल का फ़ायदा हो रहा है, न्यूक्लियर एनर्जी का फ़ायदा हो रहा है, वेपन्स एंड इक्विपमेंट का निर्यात उसका फ़ायदा हो रहा है, हमारे टी नाइन्टी टैंक्स, हमारे एस यू, हमारे एस यू थर्टी एयरक्राफ्ट बन रहे हैं लाइसेंस पर।
जी जी जी,
और इसमें सबसे ज़रूरी बात समझने की ये है कि रशिया ने ये वादा किया है इंडिया से कि जो R and D technology, arms and ammunition की वो भारत को देंगे, वो किसी वजह से भी चाइना के संग शेयर नहीं करेंगे।
ये बड़ा इंपॉर्टेंट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है शंकर प्रसाद जी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
ये समझ लीजिए आप।
अनवर पाशा, इसीलिए पिकनिक शब्द को वापस लेना चाहिए।
शंकर प्रसाद जी, एजेंडा एजेंडा हम अभी अपने अपने जनरल साहब से सिर्फ एक प्रश्न करना चाहते हैं।
तीस सेकंड,
हम स्वागत करते हैं जो भी हमारे देश हित में होगा, जो भी ट्रीटी साइन होगी, जो भी समझौता देश हित में होगा, हम उसका स्वागत करते हैं, इसमें विरोध कहाँ है? हम जनरल साहब सिर्फ एक सवाल करना चाहते हैं, क्या हमारी सेना 2014 से पहले कमजोर थी और क्या ये कमजोर सेना थी जिसने पाकिस्तान को दो टुकड़े किए इकहत्तर में? जनरल साहब जवाब देंगे।
ये किसने बोला? ओके जनरल साहब, एक सेकंड, जनरल जनरल साहब से पूछा गया तो दस सेकंड, जनरल
मैं इसका जवाब दे देते हैं पॉलिटिकल।
जी देखिए, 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 ये जी, ये भारत सेना भारत की सेना है, किसी पॉलिटिकल पार्टी की सेना नहीं है।
साहब ten seconds.
ये समझ लीजिए आप। जो सरकार पावर में होगी उसके आदेश पर भारत सेना काम करती है। 1971 में congress की सरकार थी, congress ने हुक्म दिया, भारत सेना ने उसका सही जवाब देके एक विजय प्राप्त की है। उसके बाद 14 के बाद जितने आतंकवादी हमले हुए हैं, चाहे पुलवामा में हुआ हो, उसका जवाब उरी से मिला है, उसका जवाब बालाकोट से मिला है। तो जो कोई भी सरकार थी, चाहे बीजेपी की हो, चाहे congress की हो, चाहे किसी गठबंधन की हो, ये समझ लीजिए आज के बाद पहली दफ़ा और लास्ट टाइम कि भारत की सेना भारत की सेना है, किसी political Individual political party की सेना नहीं है।
Exactly, very very well said. Bharat की सेना भारत की है, किसी पॉलिटिकल पार्टी की नहीं है। Very very well said. Okay Shehzad Poonawalla,
देखिए, जब सेना ने 2014 के पहले जब भी पराक्रम दिखाया था, कभी किसी नेता प्रतिपक्ष ने खड़े होकर सबूत मांगे थे? और जब उरी के बाद सर्जिकल स्ट्राइक हुआ तो डीजीएमओ ने अनाउंस किया, सेना का अनाउंसमेंट था वो, कोई राजनीतिक अनाउंसमेंट नहीं, सबूत मांगे गए। बालाकोट हुआ, उसके बाद सबूत मांगे गए। मुझे बताइए कि मनोबल तोड़ने के लिए अभी क्या कहा गया है अग्निवीर के विषय में कि मुआवजा नहीं मिला।
सेना के नाम पर वोट कभी नहीं मांगा गया था।
प्लीज मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं,
पाशा साहब ये
आपके प्रधानमंत्री
मेरी बात आ जाने
अनफेयर है, ये
ने
दीजिए,
अनफेयर है। पाशा साहब
सेना के नाम पर वोट
मेरी बात आ जाने दीजिए,
आपने आपके आपके बीच में बिल्कुल नहीं बोले शहजाद, फिर आप बोलते हैं शहजाद इंटरवीन करते हैं।
मांगा, सेना के नाम पर वोट मांगा प्रधानमंत्री ने।
ओके
उसके मेरी बात पूरी हो जाने दीजिए।
सेना के, सेना को पॉलिटिसाइज करने,
अमीश जी, मेरे किसी भी स्टेटमेंट में 20 सेकंड से ज्यादा।
ओके ओके नहीं नहीं, आप अपनी बात को रखिए, 40 सेकंड you have.
उसके बाद Congress के नेता प्रतिपक्ष जो है उन्होंने कहा कि अरुणाचल में सेना की पिटाई कर दी गई है, और अभी आपने कहा कि देखिए अभी कहा गया कि हम जो है पीसफुल रिलेशन और सारे ट्रीटीज को मानते हैं। अभी लेफ्ट ने, और ये उनका मैनिफेस्टो है, उन्होंने कहा है कि यूएसए के साथ और क्वाड के साथ हमारी ट्रीटी समाप्त कर दी जाए और हमारे न्यूक्लियर वेपन तो समाप्त हो जाए, परंतु अगर ईरान और नॉर्थ कोरिया वेपन बनाता है तो ये कम्युनिस्ट पार्टी सेलिब्रेट करती है।
जी जी
अब इस पर मैं स्पेसिफिकली पूछ रहा हूं पाशा जी, क्या भारत के न्यूक्लियर वेपन समाप्त हो?
पाशा साहब जवाब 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 पाशा साहब जवाब 30 सेकंड पाशा साहब, पीसीआर 30 सेकंड के बाद ऑडियो आप डाउन करिएगा, 30 सेकंड पाशा साहब।
क्या भारत यूएसए के साथ ट्रीटी खत्म कर दे? हाँ या ना?
सेना को पॉलिटिसाइज करने का नाम काम किसने किया? सेना के नाम पर वोट मांगने का काम किसने किया?
इंदिरा जी ने, इंदिरा जी ने,
सेना के नाम पर वोट मांगने का काम मोदी जी ने किया।
congress ने, congress ने यह कहकर कि इंदिरा ने दो टुकड़े किए,
उन्होंने साफ साफ पॉलिटिकल पॉलिटिकल मीटिंग में किया। आप 14 में आजाद हुए हैं ना,
इंदिरा ने दो टुकड़े किए ये कहकर।
Shahzad, Shahzad give him 20 second.
इसलिए आपकी हिस्ट्री 14 से शुरू होती है। आपकी हिस्ट्री 14 से शुरू होती है, इसको नहीं मालूम होगा आपको किसने सेना के नाम पर वोट मांगा था पुलवामा के बाद। देश जानता है इस बात को। सेना को, सेना को कौन पॉलिटिसाइज कर रहा है, देश इस बात को जानता है।
आप आतंकवादियों के नाम पे वोट मांग रहे थे, आप पीएफआई सिमी के नाम पे मांग रहे थे, आप सिमी के नाम पे मांग रहे थे मान्यवर।
सेना भारत की सेना है, सेना भारत की सेना है, सेना पॉलिटिकल पार्टी की सेना नहीं है, भाजपा की सेना नहीं है, मोदी जी की सेना नहीं है, सेना भारत की सेना है। और हमें अपनी सेना पर फख्र है, हमें अपने सेना पर गर्व है, भारत की सेना पर गर्व है, उसके पराक्रम पर गर्व है।
सेना पर फक्र है ना, सेना पर फक्र है ना, तो सेना जब कहती है कि हमने सर्जिकल स्ट्राइक किया तो सबूत क्यों मांगा गया? आप बताइए कि जब सेना बालाकोट स्ट्राइक करती है तो सबूत क्यों मांगते हैं? और ओसामा को ओसामा जी किसने कहा भाई? किसने आतंकियों की पैरवी की? किसने याकूब और अफजल की पैरवी की? किसने पीएफआई सिमी की पैरवी की?
अरे इस देश में आतंकियों की पैरवी का हालम यह था, आपने ओसामा की बात करी तो मुझे ध्यान में आया एक ओसामा का इंसिडेंट।
ओसामा जी,
ओसामा, ओसा, और एक कैंपेनिंग करा रहे थे हमारे देश में, एक political party
ओसामा की कैंपेनिंग करा दी, ओसामा की कैंपेनिंग कराई।
आईएसआई को, आईएसआई को इनवाइट करके, आईएसआई को इनवाइट करके पठानकोट के आर्मी बेस में आईएसआई को इनवाइट, इनवाइट किसने
Osama bin Laden का लुकअलाइक लेके कैंपेन कर रही थी बिहार में। Okay okay
अरे आप लोग कोई
किया था?
okay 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 okay
सवाल का जवाब नहीं देते
किसने बुलाया था आईएसआई
okay okay
कि केवल
को?
ये वन साइडेड इफेक्ट है।
कुछ भी बोले जाते हैं।
पठानकोट, पठानकोट के सेना, पठानकोट के, पठानकोट के आर्मी बेस में आईएसआई को किसने बुलाया था?
Okay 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 doctor Anurag Bhadauria, Anurag Bhadauria, the bottom line is this. Anurag Bhadauria, bottom line ये है कि बॉटम लाइन ये है कि आप भी चाहते हैं कि देश आगे बढ़े, भारतीय जनता पार्टी भी देश चाहती है कि देश ही आगे बढ़े, यानी पक्ष और विपक्ष दोनों चाहते हैं देश आगे बढ़े।
किसने बुलाया था आर्मी को?
लेकिन आप लोग जब चैलेंज देते हैं तो आप चैलेंज इसलिए देते हैं कि आपको लगता है मोदी स्वीकार कर सकते हैं, क्योंकि चैलेंज दिया जाने से पहले कि वापस लेके आइए 50 को, अब वो वापस आ गया, का काम शुरू हो गया है।
देखिए अमीश जी, देखिए अमीश जी, देखिए अमीश जी, एक बड़ी बात है कि हम देश की तीसरी नंबर पार्टी हैं, बड़ी पार्टी है।
बिल्कुल बिल्कुल,
आपने मुझे 40 मिनट में मात्र डेढ़ मिनट भी नहीं बोलने दिया। ये तो सम्मान आप पार्टियों का कर रहे हैं, तो अब इससे ज़्यादा हम क्या कहें आगे में।
साढ़े तीन मिनट से ऊपर दिया था सर।
देश की सबसे बड़ी पार्टी को कितना समय मिला वो भी देख लीजिए।
नहीं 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 सर, नहीं सर, हाथ जोड़ के निवेदन है, नहीं नहीं आप आप देख लें, हाँ सबसे बड़ी पार्टी को तो सारा समय से वो तो एंकरिंग ही कर रहे
अच्छा ठीक है अनुराग,
हाँ हाँ, वन वर्सेस थ्री है, रोना बंद
हैं बैठ के, बाकी वो तो सवाल पूछ रहे हैं, तुम
अरे एक सेकंड एक सेकंड,
करो,
बताओ, तुम ये बताओ, तुम
अरे
बिल बिलाना बंद करो, तीन हो आप लोग, तीन हो आप लोग, बिल बिलाना बंद करो,
वो बताओ, तुम वो बताओ, वो दूसरों से सवाल पूछने में बिजी है। अब मैं अपनी जॉब कर लूँ, अब मैं
अच्छा ठीक है,
बिल बिलाना बंद कीजिए।
अपनी बात कर लूँ। मैंने बस याद दिलाया कि हम तीसरे नंबर की बड़ी पार्टी हैं, बड़ी पार्टी,
अनुराग जी को, अरे देश की तीसरे नंबर की पार्टी के तीसरे नंबर के प्रवक्ता हैं ये।
हाँ, काम दो नंबरी है पर
पार्टी के सम्मान दीजिए। हम कहें तीसरे नंबर क्यों, हम पांचवें नंबर को हों, उससे क्या मतलब भाई?
नहीं नहीं, काम दो नंबरी है, तीसरे नंबर के हो आप।
कमाल की बात करें अमीश जी, आप क्या बोलते हैं? हम कहते हैं मैं मैं एक कार्यकर्ता हूं, तीसरे नंबर का भी नहीं हूं, मैं एक छोटा सा कार्यकर्ता हूं।
चलिए, हाँ,
आपके लिए होंगे तीसरे दूसरे, मैं तो एक छोटा सा कार्यकर्ता हूं, इसलिए मुझे बोलने दीजिए।
अरे आपका बड़प्पन है ये, आप बहुत बड़े नेता हैं, आप चुनाव, आपका आपका बड़प्पन है ये, आप अपने आप को,
कम से कम आप तीसरे नंबर, नहीं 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 नहीं, कोई बहुत बड़े
अखिलेश, अवधेश और
आप
नेता नहीं हूं।
अनुराग, अखिलेश,
ओके, आप आप आपका बड़प्पन है
अरे नहीं नहीं, मेरा मैं एक कार्यकर्ता
अवधेश, अनुराग तीन ही है।
ये अनुराग भाई, आप चुनाव लड़ चुके हैं, बड़े नेता हैं भाई आप।
हूं, मुझे बोलने दीजिए, मैं एक कार्यकर्ता हूं, मुझे बोलने दीजिए, मुझे बोलने दीजिए, मैं एक कार्यकर्ता हूं, मैं एक कार्यकर्ता हूं, मुझे बोलने दीजिए।
आपको भविष्य में एक मंत्री के तौर पर लोग देख रहे हैं। जब भी केंद्र में सपा की सरकार बनेगी, जब भी केंद्र में सपा की सरकार बनेगी, आप पे बड़ी जिम्मेदारी होगी, हो सकता है वित्त मंत्री बन जाए आप।
अच्छा, अब कार्यकर्ता को बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, कार्यकर्ता को बोलने दीजिए। अरे आप मुझे, अच्छा ठीक है, अब मैं अपनी बात कह लूं।
बोलिए, नहीं बेस्ट विशेज है हमारी आपको सर।
अच्छा ठीक है, ठीक, अब मैं अपनी बात कह लूं। आ, नहीं नहीं, आप देखो, सबसे बड़ी बात यह है कि जब हम राष्ट्र की बात करते हैं, देश की आर्मी है और भारत की आर्मी है, मैंने पहले बोला था विश्व की सबसे मजबूत आर्मी है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी कम से कम आर्मी के नाम पे राजनीति ना करे। वो धर्म के नाम पे भी राजनीति करते हैं, आर्मी के नाम पे भी राजनीति करेंगे। अरे आपको राजनीति करनी है तो कीजिए, आइए रोजगार पे करते हैं, आइए किसानों की समस्या पे करते हैं, आइए हाथरस पे जो हमारे लोगों की मौतें उन पे करते हैं, आइए पर्चा लीक है उस पे बात करते हैं, नहीं करेंगे उस पे बात। अरे सोचो विश्व में हमारी क्या छवि जाती होगी जब यहाँ पेपर लीक हो जाता है। ये कितनी बड़ी राष्ट्र की समस्या नहीं है, ये राष्ट्र से संबंधित समस्या नहीं है कि पेपर लीक हो जाए, पच्चीस पच्चीस लाख बच्चे यहाँ पे और एक करोड़ फैमिली प्रभावित हो जाए। इसमें इसमें हमारे विश्व में हमारी छवि नहीं गिरती, हमारी छवि नहीं गिरती। जब देश की पहलवान महिलाओं को रोड पे घसीटा जाता है तो राष्ट्र की छवि नहीं गिरती। जब मणिपुर जैसी घटना होती है तो राष्ट्र की छवि नहीं गिरती।
सर आज तो चर्चा रूस पर है सर, मैं ब्रेक के लिए रुक रहा हूं, मैं ब्रेक के लिए रुक रहा हूं, लेकिन ब्रेक के बाद वापस आऊंगा।
कैसी बातें करते हो आप? आप राष्ट्र के आप आ, आप सब आप,
आप देख रहे हैं aar paar एक बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी के साथ।
बढ़िया है। अगर रशिया के साथ के रिलेशन को भी अगर आप देखें, रूस के साथ के उसके संबंध को अगर आप देखें, तो एक बहुत ही मजबूत संबंध रूस के साथ रहा है हमारा। जो पहले सोवियत यूनियन हुआ करता था, उसके साथ भी हमारा बहुत ही मजबूत संबंध रहा है। हर स्तर पे, हर स्तर पे उसके साथ हमारा एक मजबूत संबंध रहा है और हम उस संबंध की वजह से हमने अपने राष्ट्र को भी काफी कुछ प्राप्त किया हमारे राष्ट्र ने उस संबंध से।
सवाल ये पैदा होता है, अभी हमारे प्रधानमंत्री जी गए हैं रशिया, रूस गए हैं, तो ये देखिए इसमें कोई आपत्ति नहीं है, वो हमारे राष्ट्र के मुखिया हैं और जाहिर है कि वो राष्ट्र हित के लिए अगर वो जाते हैं बाहर और वो कोई भी समझौता करते हैं, कोई ट्रीटी करते हैं, उसका स्वागत किया जाना चाहिए। हम उसका स्वागत करते हैं, हम उसका विरोध सिर्फ नहीं करते।
नहीं, पर मैं आपको बताता हूं, मैं आपको, क्योंकि india alliance के आप पार्टनर हैं इसलिए आरजेडी को यह बात को सुनना चाहिए।
विरोध इस बात का है कि
संजय राउत कहते हैं प्रधानमंत्री को तो देश के बाहर रहना पसंद करते हैं, देश की जो समस्या है उनसे रूबरू नहीं होना चाहते, पिकनिक मनाने चले जाते हैं।
नहीं, मैंने अभी अभी मैं उसी पे, अमीश जी मैं उसी पे आ रहा हूं, अमीश जी मैं उसी पे आ रहा हूं, मैं उसी पे आ रहा हूं, अमीश जी, अमीश जी मैं उसी पे आ रहा हूं।
अच्छा, इसी तरह की बातें बाकी विपक्षी नेता भी कर रहे हैं। जी, पिकनिक मनाने गए हैं नरेंद्र मोदी।
पिछले दस वर्षों का पिछले दस वर्षों का जो हमारा तजर्बा रहा है, अनुभव रहा है, जो देखा हमने, हमारे प्रधानमंत्री जी, जाहिर है कि जितने भी प्रधानमंत्री अब तक हुए देश में, सबसे ज्यादा विदेश का दौरा करने वाले हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी रहे हैं। उनका एक पांव हमेशा विदेश में ही रहता है। लेकिन उस दौरे से भारत ने प्राप्त क्या किया? भारत दुनिया के लिए एक बाजार बन गया है। हम अपने यहां निवेश नहीं ला पाए भारत से, हम अपने ट्रेड को नहीं बढ़ा पाए, बाहर के देशों से ही हम सिर्फ आयात करते रहते हैं, निर्यात हम करते रहे।
प्रोफेसर साहब, प्रोफेसर साहब 1991 से ये मैं बातें सुनते हुए आ रहा हूं कि भारत दुनिया के लिए बाजार बन गया है।
अगर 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 उनके विदेश दौरे से भारत के अगर उनके विदेश दौरे से भारत के हित को अगर नहीं साधा जा सकता, हित नहीं भारत के हित में नहीं है, तो जाहिर है कि अगर अंबानी और अडानी जी के हित में वो विदेश दौरा है तो हम उस दौरे को नहीं मानते।
कमाल की आप बात कर रहे हैं। जी हाँ, शर्म अल शेख में भारत के हित का ध्यान रखा जा रहा था, सही कहा आपने।
ये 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 रखा जाना चाहिए।
हाँ, और ईरान ऑयल बॉन्ड्स में, ऑयल बॉन्ड्स में भारत के हित का ध्यान रखा जा रहा था।
और अगर नहीं कुछ प्राप्त होता है, अगर कुछ नहीं प्राप्त होता है उनके दौरों से, तो हम उस दौरे को पिकनिक ही मानेंगे।
जी जी जी
लोग उनके दौरे को पिकनिक ही मानेंगे।
जी, ओके ओके। मैं शहजाद आपके पास आऊंगा, लेकिन एक एनालिस्ट एक एक एनालिसिस कर लेना जरूरी है।
लोग ये भी जानना चाहते हैं कि क्या प्रधानमंत्री जी, क्या अमित जी, एक एक सेंटेंस एक सेंटेंस सिर्फ मैं बताना चाहता हूं, एक sentence.
लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड शंकर प्रसाद साहब से। शंकर प्रसाद साहब, एक सेकेंड। प्रोफेसर साहब, you made your point for two minutes, humble submission. Shankar Prasad साहब, कोई फायदा होता नहीं है, हमारे नेता चले जाते हैं, हमारे प्रधानमंत्री चले जाते हैं। एक तो पॉलिटिक्स है, एक है ग्राउंड जीरो से इंफॉर्मेशन। जो इंफॉर्मेशन आ रही है, जो जानकारी मिल रही है, उसमें सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। उसके बाद सबसे बड़ी बात, जो उससे भी बड़ा मैं मानता हूं, वो है हमारे 40 भारतीयों को वतन वापसी होगी जो रूस की तरफ से युद्ध लड़ रहे थे। ये सामान्य घटना नहीं है।
जी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। देखिए, सबको ये समझना चाहिए कि भारत और रशिया के कम से कम 50 साल के अच्छे रिलेशनशिप हैं, उससे ज़्यादा कई हैं। 1971 वॉर में रशिया ने हमारी कितनी मदद की थी वो सब आपको मालूम है। आपको ये भी मालूम है कि भारत सेना के अंदर आज काफ़ी तादाद में रशियन इक्विपमेंट है, नए इक्विपमेंट की भी बात हो रही है। जो ये आज की विज़िट है, ये एक बड़ी बड़ी स्पेशल विज़िट है, मैं कहूँगा बड़ी महत्वपूर्ण विज़िट है, क्योंकि भारत इस समय वर्ल्ड में वहाँ खड़ा है जहाँ पर कि कोई और देश इस मुकाबले में खड़ा नहीं हो पा रहा है। दुनिया इस समय दो हिस्सों में बंट चुकी है, एक तरफ अमेरिका और नेटो कंट्रीज़ हैं और दूसरी तरफ रशिया है, चाइना है, उसके साथ नॉर्थ कोरिया और ईरान वगैरह मिल जाते हैं। लेकिन भारत जो है इस समय वो अपने खुद पैरों पे अलग खड़ा है। इस समय भारत देखता है कि कहाँ मेरी मुझे बेनिफिट मिलता है, कहाँ मुझे फ़ायदा है। ये वर्ल्ड की सब पावर्स कह चुकी हैं, वर्ल्ड के सब लीडर्स कह चुके हैं कि भारत की जो फॉरेन पॉलिसी है वो भारत के सिर्फ हित में है और भारत अपना हित देखता है और ये भी देखता है कि सब दुनिया में ये मैसेज चला जाए कि लड़ाई से कोई मसला हल नहीं होगा। उन्नीस ट्वेंटी ट्वेंटी टू में प्रधानमंत्री ने उस समय कह दिया था कि this is not an era of war. तो उन्हें सबसे ज़्यादा इस वक्त दुख हो रहा होगा कि किस प्रकार से रशिया यूक्रेन में लड़ाई चल रही है, किस प्रकार से गाज़ा पैलेस्टीन में लड़ाई चल रही है, तो इससे कितना डिस्ट्रक्शन हो रहा है, कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही, दुनिया दो हिस्सों में बट गई है।
यस
तो एक तो बड़ी बात यह है कि ये जो स्ट्रक, ये जो ए, एक मैं बताऊँ, दो तीन बातें बड़ी ज़रूरी है।
जी, संक्षेप में शंकर प्रसाद जी,
एक जो ये मीटिंग हो रही है, समिट मीटिंग हो रही है, ये बड़ी बड़ी स्ट्रक्चर्ड मीटिंग है। स्ट्रक्चर्ड मीटिंग का डिप्लोमेसी में मतलब होता है देवगन कि ये एजेंडा सब तय है, ये सिर्फ ऑफ द कफ बात नहीं हो रही है, ये बातें लिखी गई हैं, डेलीगेशन है दोनों तरफ, डेलीगेशन की मीटिंग हो रही है, उसके बाद एमओयू साइन होंगे, 25-26 घंटे में मीटिंग हो जाएगी, बड़े-बड़े मसलों पर बात हो जाएगी, लीडर्स का डायरेक्शन ऑर्डर्स आ जाएंगे और एमओयू साइन हो जाएगा।
पिकनिक तो नहीं लग रही आपको ना ये? शंकर प्रसाद जी, पिकनिक तो नहीं लग रही ना आपको?
नो, तो, तो ये जो नहीं, ये, ये इसको, इसको अगर आप पिकनिक मानते हैं तो ये आपकी मर्जी है।
जी
देखिए ये स्ट्रक्चर्ड टॉक है, इसमें इंडियंस को रिलीज कराना है, इसमें अपने ट्रेड और कॉमर्स को बढ़ाना है। आपको ये मालूम होगा कि पुतिन साहब और प्राइम मिनिस्टर एक जगह साथ गए न्यूक्लियर एग्जीबिशन में, nuclear, nuclear cooperation, nuclear energy की कोऑपरेशन की बात हो रही है।
जी।
आप फर्टिलाइजर की बात कर रहे हैं, हमारे हथियार वहाँ से आ रहे हैं, हमारा ऑयल वहाँ से आ रहा है, और रशिया के बीच में और ईरान से ज़रिए एक, एक सड़क बनने वाली है जिसको हम डेवलप करेंगे इकोनॉमिक।
जी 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 शंकर प्रसाद, मैं आपके पास वापस लौट के आता हूं, लेकिन जी जी शंकर प्रसाद जी, मैं आपके पास वापस लौट के आता हूं।
अगर इन सब चीज़ को अगर आप पिकनिक मानते हैं तो ये आपकी मर्जी है।